Hello everyone, welcome to the first video of the rigging series and even first video of my YouTube channel. इस Rigging सीरीज़ के फर्स्ट वीडियो में हम केवल इंट्रोडक्शन Rigging के बारे में जानेंगे, Rigging क्या होता है, Rigging का बेसिक क्या है। जब भी Rigging का नाम आता है तो हमें लगता है कि कैरेक्टर और बोन और स्किन ही रिग होता है और वहीं से हम स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले बहुत सी बेसिक चीज़ें हम छोड़ देते हैं। हम कभी ये नहीं सोचते कि जिसने भी ये ट्यूटोरियल बनाया है Rigging का, उसने कहाँ से सीखा, उसने कैसे बना दिया। उसने इसलिए बनाया कि उसका बेसिक कंप्लीट था। तो बेसिक चीज़ों पर हम सबसे ज़्यादा फोकस करेंगे। फर्स्ट एग्जाम्पल में हम देखते हैं कि किसी भी चीज़ को हमें Rigging की क्यों ज़रूरत पड़ती है, और एक नॉर्मल Parent और Child भी करना Rigging ही कहलाता है। मैं फर्स्ट एग्जाम्पल में एक सिलेंडर ले रहा हूँ, इसका पिवट पॉइंट इसके बेस में मैंने रखा है और इसको मुझे रोटेट होते हुए नीचे गिरते हुए दिखाना है। मैंने यहाँ पे एस प्रेस करके की लगा दिया फर्स्ट फ्रेम पे, then मैं यहाँ पे मूव ऑन करता हूँ ट्वेंटी फ्रेम पे और पहले इसको मैं जेड एक्सिस में रोटेट कर देता हूँ। सॉरी, इसको मैं करता हूँ प्लस साइड में ताकि मुझे माइनस ना लिखना पड़े। तो मैंने 90 डिग्री इसको रोटेट कर दिया, ठीक है, अभी सही आ रहा है एनिमेशन। अब इसको मुझे रोटेट होते हुए गिरते हुए दिखाना है, तो इसको मैं रोटेशन पे की लगा दूंगा। अब अगर इस एनिमेशन को मैं चेक कर रहा हूँ तो एज एक्सपेक्टेड, जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था वैसे ही रोटेट होता हुआ यानी कि रोल होता हुआ नीचे गिर रहा है। मैंने और थोड़ा सा रोटेशन बढ़ा दिया इसका। अब क्लियरली मैं देख सकता हूँ कि ये रोल होता हुआ नीचे गिर रहा है, ठीक है। इसको मैंने फर्स्ट एनिमेट किया था जेड एक्सिस में, then इसको मैंने रोल किया था वाई एक्सिस में। मैं ये वाला की डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। अब सेम वही एनिमेशन मैं इसको करूँगा किसमें, एक्स एक्सिस, यहाँ पे जेड एक्सिस में ना करके इसको इस बार मैं यहाँ से एक्स एक्सिस में रोटेट कर देता हूँ 90, ठीक है। एग्जैक्ट वैसा ही एनिमेशन आ रहा है जैसे कि जेड एक्सिस में आया था। अब इस बार फिर इसको मुझे रोल होते हुए दिखाना है तो मैं वाई एक्सिस पे की लगा देता हूँ फिर से। अब इसको जब मैं प्ले कर रहा हूँ तो ये कुछ अनवांटेड सा रिजल्ट ला रहा है। मैं इसको चाहे वाई एक्सिस को कम करूँ, ज़्यादा करूँ, कितना भी करूँ, इसका एनिमेशन कुछ हमेशा अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर के साथ आएगा। ऐसा क्यों हुआ? सेम वही प्रोसेस मैंने जेड एक्सिस के साथ पहले किया था तो वो सही आ गया था और इसमें गलत आ रहा है, ठीक है। इसको भी मैं सही कर देता हूँ। सारे कीज़ को डिलीट करो और then यहाँ पे आकर के फिर से Rotation Order में चेंज कर देता हूँ, यहाँ से यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ से मैंने कर दिया वन और ट्वेंटी पे एक्स पे लाओ यहाँ पे।
ओके, और वाई में रोटेट कर दो इसे, ठीक है। अब सेम वैसा ही रिजल्ट मुझे मिला जैसे कि फर्स्ट जेड एक्सिस के साथ मैंने किया था। तो ये हो सकता है कि चलो मैंने Rotation Order चेंज करके अपना सॉल्यूशन निकाल लिया, यानी कि डजेंट मैटर कि पहले मैं वाई एक्सिस जेड एक्सिस के साथ इसको मैं रोल करते हुए गिरा रहा हूँ या मैं एक्स के साथ रोल करते हुए गिराना है, तो हमें Rotation Order चेंज करके हम सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। बट पहले तो पहले तो हमें ये जानना है कि Rotation Order का क्या इंपॉर्टेंस है किसी भी ऑब्जेक्ट के साथ। सेकंड, Rotation Order भी काम नहीं आएगा कुछ ऐसे कंडीशन अगर मैं पुट कर दूं, जैसे मैं सारे कीज़ को डिलीट कर देता हूं और इसको बेसिक पे मैं चला जाता हूँ। Rotation Order मेरा क्या था, सबसे पहले एक्स वाई जेड था, स्टार्टिंग से मैं आ गया हूँ फिर से। और मुझे ऐसा करना है कि जेड एक्सिस को ऐसा मैंने चाहे पहले मुझे यहाँ पे थोड़ा सा टिल्ट कर देता हूँ सिलेंडर को, और यहाँ पे मैं की लगा देता हूँ एस ट्वेंटी पे आता हूँ, और फिर इसको एक्स एक्सिस में मैंने यहाँ पे रोल कर दिया, सॉरी यहाँ पे आ जाता हूँ मैं, फिर यहाँ पे करता हूँ मैं एस। अभी तक ठीक आ रहा है। अब मुझे ये दिखाना है कि इसको रोल होते हुए अब गिराना है मुझे, फिर वाई एक्सिस पे मैंने रोलिंग का की लगा दिया। <clears throat> अब आप देखोगे तो ये अनसर्टन बिहेवियर फिर से करने लगेगा। आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, चाहे जिस एंगल पे आप इसको कीजिए, आप एक्स वाई जेड किसी पे भी टिल्ट करके आप इसको इस एनिमेशन को करिए, आप नहीं कर सकते हैं। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर मैं तीनों एक्सिस पे यूज करूंगा उसका रोटेशन, तो वो अनवांटेड बिहेवियर करेगा। फिर इसका सॉल्यूशन क्या है? फिर इसका सॉल्यूशन है कि इसको मुझे रिग करना ही पड़ेगा। मैं वापस यहाँ पे आता हूँ और कीज़ को मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ से, और इसको एज it is पहले जैसा मैं कर देता हूँ, और यहाँ से एक सर्कल में क्रिएट करता हूँ और इसको मैं अलाइन कर देता हूँ इसके साथ, modify transformation and match all transformation, ठीक है। और सिलेंडर को मैं चाइल्ड बना देता हूँ इस सर्कल का, पी, ये चाइल्ड हो गया, ये Parent हो गया सर्कल, और सिलेंडर इसका चाइल्ड हो गया। ये फ्री है और सर्कल को मूव करूंगा तो ये मूव होगा। तो मैं इस टाइम क्या करूंगा कि मैं तीनों एक्सिस किसी भी ऑब्जेक्ट पे यूज नहीं करूंगा, मैं सर्कल को यूज करने वाला हूँ। यहाँ से जेड एक्सिस में मैंने यहाँ पे दे दिया और यहाँ पे मैंने की लगा दिया 16 पे आकर, और इसके एक्स एक्सिस को मैंने यहाँ पे एनिमेट कर दिया और एस। अभी तक मेरा ठीक आ रहा है। अब इसको मुझे रोल होते हुए दिखाना है, तो जब भी सर्कल को अगर यूज कर दूंगा मैं तो यहाँ पे तीनों एक्सिस मेरा रोटेशन यूज हो जाएगा। मैं इसको नहीं यूज करूंगा, मैं सिलेंडर को यूज करूंगा। तो सिलेंडर को यूज करने के लिए फिर से इसको भी मुझे यहाँ पे की लगाना होगा, और 16 पे आकर के जो वाई एक्सिस है वो मैं सिलेंडर पे यूज करने वाला हूँ यहाँ से। अब अगर मैं देखता हूँ कि ये रोल होता हुआ यहाँ पे <clears throat> गिरेगा, इसको मैंने कैसे <clears throat> क्या किया है कि दो एक्सिस मैंने यूज किया सर्कल के लिए और एक एक्सिस यूज किया मैंने सिलेंडर के लिए। तो ये ऐसा क्यों प्रॉब्लम हो रहा था कि एक ही ऑब्जेक्ट का जब मैं तीनों एक्सिस यूज कर रहा हूँ तो वो अनवांटेड बिहेवियर कर रहा है, ठीक है। इस इतना से एक चीज़ जो मुझे यहाँ पे मोटिव था दिखाने के लिए कि एक इवन सिलेंडर को भी अगर मुझे एनिमेट करना होगा तो मुझे उसको एग्जैक्ट में नहीं एनिमेट कर सकता हूँ, उसके लिए भी मुझे एक Rigging की ज़रूरत करनी पड़ेगी। और यहाँ पे Rigging में मैंने क्या किया है कि केवल एक सर्कल को लेकर के उसका Parent बना दिया है। जी हाँ, ये भी Rigging में आता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि Rigging का बेसिक क्या है। Rigging का बेसिक Linking ही होता है। कैसे एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट से मैं मैनिपुलेट कर सकता हूँ, वही Rigging का सबसे बेस होता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम देखेंगे कि कितने टाइप से हम एक ऑब्जेक्ट को मैनिपुलेट करते हैं दूसरे ऑब्जेक्ट से। फर्स्ट हम ये देखते हैं ये प्रॉब्लम आता क्यों है, क्यों हमें तीनों एक्सिस नहीं करना चाहिए और उसका सॉल्यूशन क्या होता है। आपने gimbal lock का नाम सुना होगा। जब भी यहाँ पे मैं यहाँ पे चला जाता हूँ मैं और यहाँ से मैं चेक करता हूँ कि इसका ओरिएंटेशन, तो यहाँ पे गिम्बल नहीं आ रहा है, ओके क्यों नहीं आया? आ, ओके मैं इसमें चला जाता हूँ और यहाँ पे जब मैं चेक करता हूँ तो यहाँ पे मिलेगा आपका ऑब्जेक्ट है, वर्ल्ड है। और ये सीरीज स्टार्ट करने से पहले मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि बेसिक सभी चीज़ों सभी चीज़ें लोगों को पता होना चाहिए। तो ऑब्जेक्ट क्या होता है, वर्ल्ड क्या होता है, कंपोनेंट्स क्या होता है। तो यहाँ पे एक गिम्बल आता है। गिम्बल क्या होता है और क्यों यूज किया जाता है, इसका एक एग्जांपल मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ से एक स्फीयर मैंने ले लिया और इसको मैं रोटेट कर रहा हूँ, कैसे ग्रिड को हाइड कर देता हूँ मैं। और तीनों तीनों एक्सिस मेरा यहाँ पे ज़ीरो है रोटेशन का, तो मैं एक्स वाले को सिलेक्ट करता हूँ और थोड़ा सा इसके व्यू को मैंने चेंज कर दिया ताकि आसानी से दिख सके, ठीक है। तो एक्स वाला जो येलो कलर में दिख रहा है वो मेरा सिलेक्टेड है और यहाँ से मिडल माउस से इसको मैं, सॉरी एक बार मैं फिर से क्लिक करता हूँ, इसको रोटेट कर रहा हूँ, ठीक है। तो मेरा स्फीयर रोटेट हो रहा है एक्स पे, लेकिन जेड एक्सिस और Y axis as it is है, वो उसकी पोजीशन यहाँ पे चेंज नहीं हो रहा है। जैसे मैं वाई एक्सिस को जब रोटेट कर रहा हूँ तो क्या हो रहा है, सॉरी मैं एक्स वाले को जीरो कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। वाई को जब मैं रोटेट कर रहा हूँ तो वो क्या कर रहा है, एक्स एक्सिस को ड्राइव कर रहा है, यानी कि अपने ऊपर वाले एक्सिस को वो ड्राइव करता है, ठीक है। इसको भी मैं जीरो कर देता हूँ और जेड एक्सिस को जब करूंगा तो वो क्या करेगा, अपने ऊपर एक्स और वाई को दोनों को जब रोटेट करेगा, ये देखो एक्स और वाई दोनों मूव हो रहा है उसमें, तो क्या होता है कि ये कंपैरेटिवली इसमें कोई चेंजेस नहीं आता है, सारे एक दूसरे से एक Relative Value पे एडजस्ट होते हैं। बट जैसे मैं वाई को यानी कि मिडल वाले पार्ट को जब मैं रोटेट करूंगा तो क्या होगा, वो एक्स को ड्राइव करते हुए और जेड के ऊपर ओवरलैप कर देगा।
अब क्या हुआ कि एक्स एक्सिस और जेड एक्सिस दोनों हमारा एक ही बन गया है। अगर मैं यहाँ से एक्स को रोटेट कर रहा हूँ तो वो उसी डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है बॉल, और अगर मैं जेड एक्सिस पर रोटेट कर रहा हूँ तो भी वो उसी डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है। यानी कि अगर मैं इस एक्सिस पे चाहूँ रोटेट करने के लिए इस बॉल को कि ये कुछ ऐसे रोटेट हो जाए, तो हमारे पास एक्सिस नहीं है। तो इसको हम कह सकते हैं कि loss of one axis that is called gimbal, और ये होता है gimbal lock. इसका कारण है कि जब हम एक, एक एक्सिस को मैं रोटेट कर रहा हूँ तो वो ऑटोमेटिक दूसरे में भी वैल्यू प्रोवाइड करेगा, और इसी कारण वो अनवांटेड रिजल्ट देता है कि दो एक्सिस हो जाता है। तीसरे को जब हम रोटेट करते हैं, उस पर की लगाते हैं, तो वो क्या करता है कि उन दोनों की वैल्यू को फिर चेंज कर देता है, क्योंकि वो अपने उस पोजीशन से हट जाते हैं। इसी कारण वो अनवांटेड बिहेवियर करने लगता है। तो हमें कोशिश करना होता है कि हम हमेशा एक ऑब्जेक्ट पे दो ही एक्सिस यूज करें, तीसरे एक्सिस के लिए फिर उसको हमें एक पेरेंट के साथ अटैच कर देना चाहिए, ताकि पेरेंट को हम दो एक्सिस यूज करने दें या एक एक्सिस यूज करें और चाइल्ड पे फिर एक या दो हम करें। तो ये gimbal lock क्या होता है, और आगे जब भी हम एडवांस रिग को यूज करने वाले हैं तो उसमें हम देखेंगे कि हर एक रोटेशन वाला रोटेशन पार्ट अलग-अलग होता है, मल्टी ज्वाइंट होता है, सिंगल यूनी ज्वाइंट होता है, सैडल ज्वाइंट होता है हमारे बॉडी पार्ट्स में। तो कौन सा बॉडी पार्ट होता है वहाँ पे जो कि यूनी होता है, सैडल होता है, वहाँ पे हमें किस टाइप के कंट्रोल्स की जरूरत पड़ती है, हमें गिम्बल की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, ठीक है, वो हमें आगे की सीरीज में हम देखेंगे जब भी हम एडवांस या इंटरमीडिएट लेवल के Rigging करेंगे। आगे के एग्जाम्पल में हम चलते हैं कि इसमें मैंने यूज क्या किया था सिलेंडर वाले में कि हमने सिंपल एक सर्कल को उसका चाइल्ड बना दिया था। तो देखते हैं कि ये रिलेशनशिप चाइल्ड पेरेंट कितने टाइप का होता है और कैसे एक दूसरे को हम मैनिपुलेट करते हैं। दूसरा एग्जाम्पल मेरा यहाँ पे है कनेक्शन, और यहाँ पे मैं आ जाता हूँ। यहाँ पे इतने सारे एग्जाम्पल ये हैं। यहाँ पे मैं ये दिखाने वाला हूँ कि ये सारे अलग-अलग हैं, कोई एक दूसरे से रिलेटेड नहीं है। ये सारे सर्कल हैं और ये सारे जॉइंट्स हैं, यानी कि बोन है, ठीक है। तो इसे मैं देखने वाला हूँ कि कैसे इस सर्कल से इस बोन को मुझे यूज करना है, यानी कि मूव करना है, कितने टाइप्स हम कर सकते हैं। फर्स्ट मैं इसको सिलेक्ट करूंगा और देन इस बोन को मैं सिलेक्ट करूंगा। दिक्कत क्यों हो रहा है, क्योंकि पिवट पॉइंट एक ही है, तो इसको मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ और देन शिफ्ट के साथ मैं इस पर क्लिक करूँगा। तो पहले मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ और लास्ट में सर्कल को, और मैं यहाँ से करूँगा पी, यानी कि इसको मैंने पेरेंट बना दिया सर्कल को। सर्कल को जब मैं मूव करूँगा तो चाइल्ड उसके साथ साथ मूव होगा, चाइल्ड इंडिविजुअली फ्री होता है मूव करने के लिए। तो ये मैंने पेरेंटिंग से किया। दूसरा मैं क्या करूँगा कि इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और शिफ्ट से इस जॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ और Rigging में जा कर के यहाँ से मैं इसको पॉइंट कांस्टेंट दे दूंगा। तो इस टाइम भी जब इसको मैं मूव करूँगा तो सेम ये वैसा ही बिहेवियर करेगा जैसे कि पेरेंट और चाइल्ड कर रहा था। नेक्स्ट मैं करूँगा इसको कि मैं Connection एडिटर से कर देता हूँ। यहाँ से मैं जा करके और जनरल एडिटर और यहाँ से Connection एडिटर, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा क्या है, नर्ब्स सर्कल और जॉइंट को मैं यहाँ पे ले लूँगा, इस वाले में रीलोड राइट, और यहाँ से मैं सो नन केबल, ठीक है, राइट डिस्प्ले सो नन केबल मैं हटा देता हूँ, ठीक है। तो इसके ट्रांसलेट को इसके ट्रांसलेट से मैंने यहाँ पे अटैच कर दिया। अब क्या होगा, सेम ये भी वही बिहेवियर कर रहा है जैसे कि यहाँ पे कांस्टेंट कर रहा था और जैसे कि यहाँ पे parent child कर रहा था। अगेन हम मूव करेंगे कुछ दूसरे एग्जाम्पल में, तो इन दोनों को मैं सिलेक्ट करता हूँ और हाइपर शेड में मैं चला जाता हूँ यहाँ से, ठीक है, और इन दोनों को मैं मूव कर देता हूँ graph, add selected to graph, नहीं आया, इसको ऑन करो, ठीक है। थोड़ा सा इसको मैं यहाँ से बड़ा कर देता हूँ और मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है और इसकी भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो नर्ब सर्कल और जॉइंट कहाँ पे है, जॉइंट जॉइंट कंट्रोल क्यों नहीं आया, ठीक है। जॉइंट को सिलेक्ट करो और यहाँ से ग्राफ में जाकर add selected to graph, control three, okay, ठीक ठीक ठीक। जॉइंट का नाम मैंने कंट्रोल थ्री दे रखा है और मैं खुद ही कंफ्यूज हो रहा था यहाँ पे, इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। तो सर्कल के थ्रू इसको मुझे यहाँ पे मैनिपुलेट करना है, तो इसका आउटपुट नोड ये सारे डिटेल लास्ट बाद में हम देखेंगे। और ट्रांसलेट को यहाँ से मैंने ट्रांसलेट के साथ जोड़ दिया, ठीक है। ये भी ऑलमोस्ट वही काम करता है जो कि Connection एडिटर काम करता है। तो यहाँ से भी मैं चेक करूँगा तो ये उसके साथ मूव होने लगा। यहाँ पे मैंने क्या किया कि इसको हाइपर सेट से मैंने कनेक्ट किया है, आ, किसी यूटिलिटी से भी हम कनेक्ट कर सकते हैं, और इसको मैं मूव कर रहा हूँ, ठीक है। सेम इसको मैं स्किन कर दूंगा, मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, इसको मैंने सेलेक्ट किया और इसको, ये कैसे कैसे काम करता है नेक्स्ट आगे वाले वीडियोस में सबकी डिटेल हम सीखने वाले हैं। यहाँ पे हमें कोई प्रोसेस याद नहीं करना है, हमें बस ये जानना है कि एक ही फंक्शन कितने तरीके से हो सकता है। लास्ट में हमें देखना है कि कौन सा फंक्शन कहाँ पे ज़रूरत होता है और क्यों हमें यूज करना होता है। इसको मैं सिंपल यहाँ से स्किन कर देता हूँ। अब अगर इसको मैं जब मैं मूव कर रहा हूँ, सॉरी ये उल्टा कर दिया मैंने, ठीक है, इसको इसके साथ मुझे करना है ऐसे, ठीक है, ओके, बाइंड स्किन, ओके। मुझे अलग एग्जांपल दिखाना था, मुझे दिखाना था कि मैं जॉइंट से मूव कर रहा हूँ सर्कल को, तो मैंने उल्टा करते आ गया हूँ, मैं सर्कल से ही इसको मूव करता हूँ, बट डजेंट मैटर, ठीक है। अब मुझे ये करना है कि इसका नाम क्या है, नब सर्कल, इसका नाम मेन, तो इसका भी नाम दे देता हूँ मैं ए बी सी डी, ताकि मुझे एक्सप्रेशन के थ्रू इसको मैं करूँ। और इसका नाम क्या है, सी टी आर एल, तो सी टी आर एल, एक example C T R L, इसका मैं हटा देता हूँ, इसका मैं दे देता हूँ एग्जाम्पल, ठीक है। एग्जाम्पल मैंने कर दिया इसका नाम, और मैं कॉपी कर लेता हूँ ताकि मुझे दिक्कत ना हो। और <clears throat> मैं एक्सप्रेशन यहाँ पे आ जाता हूँ एनिमेशन एडिटर में, और एक्सप्रेशन एडिटर, और मुझे इसको कॉपी करना है। तो एक्स और जेड एक्सिस यहाँ पे मेरा है, तो सिंपल मैं क्या करने वाला हूँ कि ये मेरा सिलेक्टेड है एग्जाम्पल, और ट्रांसलेट एक्स को मैं ले लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है ना। और इक्वल टू इसका नाम क्या है, सर्कल का मेरा नाम है ए बी सी डी, ठीक है। तो इसे मैं यहाँ पे ड्रॉप करता हूँ, इक्वल टू उसका नाम क्या था, A B C D dot T X, ठीक है ना। और यही मैं कॉपी कर लेता हूँ, और यहाँ से मैं दे देता हूँ इसको सेमीकोलन। ये सारा आगे हम चल के देखेंगे कि ये सब काम कैसे करता है। और इसके ट्रांसलेट एक्स की जगह पे मैं वाई ले लेता हूँ, और यहाँ पे भी मैं एक्स की जगह पे वाई ले लेता हूँ, और मैं टर्मिनेटर यहाँ से सेमीकोलन से, और यहाँ से मैंने क्रिएट कर दिया। क्या प्रॉब्लम आ गया, example A B C D example translate X, मैं शॉर्टकट ही दे देता हूँ, T X equal to A B C D, ठीक है, डॉट टी एक्स और terminator control C control V और टी वाई, और यहाँ से भी टी वाई, ठीक है। एंड then मैं करता हूँ इसको क्रिएट, ओके काम कर गया, <clears throat> ठीक है। तो इसको मैंने कैसे कनेक्ट किया है, एक्सप्रेशन के थ्रू। क्यों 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 एक्स वाई जेड, Okay okay sorry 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 मैंने गलती क्या, ओके इसको हटाओ, ठीक है ना। हम्म, हम्म, मैंने गलती कर रखा है, वाई नहीं मुझे जेड एक्सिस देना था, तो सॉरी मैंने ये कर दिया, ठीक है। ये एक्सप्रेशन मैंने लिख दिया और यहाँ से मैं कर देता हूँ इसको दोबारा से एडिट, और इसको अगर मैं यहाँ से मूव कर रहा हूँ तो सेम ये एक्सप्रेशन के थ्रू मैं मूव कर रहा हूँ। इसको मैं स्क्रिप्ट से मूव करूँगा, इसका नाम मैंने मेन रखा है इसका यहाँ पे, ठीक है। तो स्क्रिप्ट एडिटर और यहाँ से एक स्क्रिप्ट मैं रन कर देता हूँ, ठीक है। अब अगर इसको जब मैं मूव कर रहा हूँ तो ये मैंने स्क्रिप्ट से मूव किया है, ठीक है। तो ये सारे एग्जाम्पल में क्या हुआ, ये मैंने नॉर्मल parent child से मूव किया है, इसको मैंने मूव किया है कांस्टेंट से, इसको मैंने मूव किया है आ, क्या चीज़ से, यूटिलिटी से, और इसको मैं मैंने मूव किया है स्किनिंग के थ्रू, इसको मैंने मूव किया है एक्सप्रेशन के थ्रू, और इसको मैंने मूव किया है स्क्रिप्टिंग के थ्रू। आगे हम देखेंगे कि स्क्रिप्ट और एक्सप्रेशन में क्या फ़र्क है और इन सभी में क्या डिफरेंस है। सारे फंक्शनैलिटीज़ एक ही जैसे देखने में लगते हैं, बट अलग-अलग हमें काम, अलग-अलग हमें जगह पे इसको यूज करना है, ठीक है। तो इन सारे एग्जाम्पल से हमें ये एक पहले तो आइडिया लगता है कि सबसे पहला हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं Parent और Child से। Rigging का सबसे पहला बेस क्या होता है, Parent और Child, ठीक है। तो फर्स्ट एग्जांपल में यहाँ से एक मैं क्यूब ले लेता हूँ और इसकी वैल्यू यहाँ से मैं ज़ीरो ज़ीरो कर देता हूँ, यानी कि ग्रिड इसका सेंटर होता है। जिस डायरेक्शन में यहाँ से ये वर्ल्ड कोऑर्डिनेट होता है, जिस तरफ ये पॉइंटेड होता है, वो वैल्यू इसका प्लस का होता है, और इसके अपोजिट यानी इसके लेफ्ट साइड में जाने के बाद, सॉरी काट दो, लेफ्ट साइड में जाने के बाद इसका वैल्यू क्या हो जाता है, माइनस होता है। मैं अंडू करता हूँ और इसको मैं जीरो पर रख देता हूँ। तो इस बॉक्स की वैल्यू, बॉक्स को मैं कर देता हूँ कहाँ पे, एक राउंड फिगर में दे देता हूँ यहाँ पे फोर, ठीक है। मैं दूसरा एक और ऑब्जेक्ट यहाँ से क्रिएट करता हूँ स्फेयर, और इसको भी यहाँ से मैं ज़ीरो ज़ीरो कर देता हूँ, और इसको भी मैं एक्स एक्सिस में मैं राउंड फिगर इसको दे देता हूँ कितना, टेन, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना है टेन, इसका वैल्यू कितना है फोर, इन दोनों के बीच में कितना सिक्स सिक्स यूनिट का फर्क है। और स्फेयर से बॉक्स किस तरफ है, यानी कि लेफ्ट साइड है। तो इसको मैं चाइल्ड बनाऊंगा किसका, स्फेयर का।
ध्यान से इसकी वैल्यू अभी कितना है, फोर। तो इसको मैं सिलेक्ट करूंगा, शिफ्ट के साथ इस स्फीयर को सिलेक्ट करूंगा और देन मैं प्रेस कर दूंगा पी, यानी कि बॉक्स चाइल्ड हो गया और स्फीयर इसका पेरेंट हो गया। इन दोनों में रिलेशन में क्या होता है कि पेरेंट को जब मैं मूव करूंगा तो स्फीयर उसके साथ मूव होता है, और अगर मैं पेरेंट को जब रोटेट करूंगा तो स्फीयर ऐसे रोटेट होता है कि इसका पिवट पॉइंट जैसे हमने यहाँ पे रख रखा है। कैसे? अगर सेम यही रिजल्ट अगर मुझे लाना होता, यहाँ पे एक क्यूब में रख लेता हूँ, ठीक है, तो इसको जब मैं रोटेट करूंगा तो ये अपने पिवट पॉइंट से रोटेट होगा, बट अगर इसके पिवट पॉइंट को ही मैं डी प्रेस करके और यहाँ से चेंज करके ला देता हूँ और अगर मैं रोटेट करूँ तो ये कुछ इस सर्कल पर रोटेट होगा। सेम यही रिजल्ट कैसे आता है अगर उसको मैंने चाइल्ड बना दिया इसका तब, ठीक है। इस एग्जाम्पल को अभी मैं डिलीट करता हूँ। इसकी पोजिशनिंग क्या थी, फोर यूनिट, बट अब इसका पोजीशन कितना दिखा रहा है, माइनस सिक्स। ये कैसे हुआ? और अगर इसको मैं यहाँ से जीरो प्रेस करता हूँ तो वो कहाँ पे आ जाएगा, अपने पेरेंट के जगह पे। अदरवाइज कोई भी चीज़ अगर यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ, क्रिएट करता हूँ और अगर इसकी पोजिशनिंग को मैं जीरो करता हूँ तो वो कहाँ पे आ जाता है, इस ग्रिड के सेंटर में। बट इसका ग्रिड का सेंटर कौन हो गया, ये वाला हो गया, यानी कि अब इसका वर्ल्ड ये हो गया। अगर हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देखते हैं, यहाँ पे मैं जब डबल क्लिक करता हूँ, सॉरी, अगर इसको मैं जाता हूँ यहाँ पे और स्नैपिंग भी हम जब यहाँ पे यूज करते हैं तो यहाँ पे क्या आता है, रिलेटिव और Absolute. ये रिलेटिव और Absolute क्या होता है, अगर मैं बहुत आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूँ तो सपोज अगर इसको मैं जीरो करता हूँ तो ये इस टाइम कहाँ पे चला गया, अपने रिलेटिव वैल्यू पे, यानी कि उसको वो अपना ग्रिड का सेंटर मान रहा है। बट मुझे एक कौन सा ऐसा वैल्यू होगा जो यहाँ पे लेकर के आ जाए जीरो। तो अगर मैं यहाँ पे आकर के और यहाँ से अगर मैं चेक करूँ कि किस पे है मेरा रिलेटिव ट्रांसफॉर्मेशन और Absolute ट्रांसफॉर्मेशन, मुझे Absolute वैल्यू कौन सा होता है जो रियल ग्रिड का सेंटर होता है। अगर मैं यहाँ से Absolute ले लेता हूँ, यहाँ से जीरो करूंगा तो वो अपने इस रिलेटिव वैल्यू पे आ जाएगा। यहाँ से आकर के और अगर मैं यहाँ पे जीरो जीरो और यहाँ से मैं जीरो करता हूँ, एंटर करता हूँ, तो वो कहाँ पे चला जाएगा, इस ग्रिड के सेंटर पे, यानी कि वो इस Absolute वैल्यू पे आ गया। मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, सॉरी अंडो, यहाँ पे मैं आ जाता हूँ, ठीक है। तो एक चीज हमने क्या देखा कि जब भी किसी चीज को मैं चाइल्ड बनाता हूँ तो उसकी पोजीशन चेंज हो जाता है और अब उसका वैल्यू कहाँ से होता है, सेंटर कौन सा हो जाता है, उसका पेरेंट होता है, ठीक है। आ, फिर से इसको मुझे अनपेरेंट करना है तो मैं क्या करूंगा कि शिफ्ट और पी प्रेस कर दूंगा, ये अपने पुराने पोजीशन में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसको मैंने एस प्रेस कर दिया और मैं यहाँ पे आ जाता हूँ और इसको थोड़ा सा यहाँ पे मैं की लगा देता हूँ और एस, और मैं चेक करता हूँ कि कुछ ये इस टाइप का एनिमेशन कर रहा है, ठीक है। इसके बाद एनिमेशन करने के बाद मुझे सडनली मुझे ध्यान आया कि ये किसी चीज़ का चाइल्ड होना चाहिए था। तो अब इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और इसके साथ जाता हूँ और यहाँ से मैं कर दूंगा इसको पी।
अब अगर इसको मैं एनिमेशन देखूंगा तो ये कुछ अनसर्टन बिहेवियर करने लगा। पहले जैसा हमने एनिमेशन दिया था वैसा नहीं रहा, कुछ अलग जाने लगा। ये क्यों ऐसा हुआ? एनिमेशन कैसे काम करता है इसका थोड़ा सा मैं टेक्निकल प्रोसेस अगर हम समझने की कोशिश करें तो वो वैल्यू पे काम करता है। बट जैसे उसको मैंने चाइल्ड बना दिया तो अब वो वैल्यू उसका चेंज हो जाता है, तो जो नया वैल्यू आ गया उस पर वो एनिमेशन को फिर से रीड करने लगता है, इसलिए हमें ये अनवांटेड रिजल्ट मिलने लगता है। तो फिर ऐसे केसेस में हमें क्या करने की ज़रूरत पड़ती है कि मेरा रिलेशनशिप वही रहे पोजीशनिंग का, लेकिन काम वही करे। जैसे कि इसको फिर से मैं अनपेरेंट कर देता हूँ, यहाँ से शिफ्ट पी, अनपेरेंट हो गया। इसका पोजीशन क्या है इस टाइम? फोर। मैं इसको चाइल्ड, मुझे चाहिए रिजल्ट कि मैं जब स्फीयर को मूव करूं तो ये बॉक्स मूव हो बट इसकी पोजीशन चेंज ना हो। तो मैं क्या करूंगा कि मैं इसे सेलेक्ट करूंगा और इस पे जाऊंगा और यहाँ से मैं कांस्टेंट यूज करने वाला हूँ, पॉइंट कांस्टेंट यूज करने वाला हूँ। ये सब आगे हम देखने वाले हैं, कांस्टेंट कैसे काम करता है, यूटिलिटी कैसे काम करता है। अभी केवल मैं एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ कि एक ही रिजल्ट के लिए हमें दूसरे तीसरे अलग अलग टेक्निक्स की जरूरत क्यों पड़ता है। अगर यहाँ से मैं ऐड कर देता हूँ और सॉरी उल्टा कनेक्शन कर दिया मैंने, इसको, फिर इसको यहाँ से मैंने जी कर दिया, ठीक है। अब इसको जब मैं मूव कर रहा हूँ तो सेम ये भी वही रिजल्ट दे रहा है, ऑलमोस्ट डिफरेंट तो होता ही है क्योंकि इसको मैं रोटेट करूंगा तो वो रोटेशन नहीं लेगा क्योंकि इसको मैंने यूज किया था point constant. But thing is that कि एटलीस्ट ट्रांसफॉर्मेशन वाला ट्रांसफॉर्मेशन वाला वही रिजल्ट मिल रहा है जो कि पेरेंट और चाइल्ड वाला मिल रहा था कांस्टेंट में भी। और इसको जब मैं सिलेक्ट करता हूं तो इसकी पोजीशनिंग वही की वही है। तो इस एग्जाम्पल से एक चीज हमें समझ में आया कि एक ही रिजल्ट के लिए मुझे अलग अलग टेक्निक की जरूरत क्यों पड़ती है। अब आगे आते हैं इस वीडियो में, आगे जितने भी एग्जाम्पल मैं करने वाला हूं वो किस चीज़ के बारे में करने वाला हूं मैं, केवल पेरेंट और चाइल्ड, जिसे हम पी और अनपेरेंट के लिए शिफ्ट पी यूज करते हैं, ठीक है। आ, मैं कांस्टेंट को डिलीट कर देता हूं यहाँ से, सॉरी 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 आउटलाइनर में जा करके, और यहाँ से इसको मैंने हटा दिया, ठीक है। सारी चीज़ें हमारी बेसिक वही की वही हो गई। तो फर्स्ट एग्जांपल में मुझे ये जरूरत पड़ेगी कि इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, और इसको एक मुझे एनिमेशन की जरूरत पड़ने वाला है डी, और इसको सेंटर में ला देता हूँ मैं यहाँ पे, और यहाँ से एस, और यहाँ पे इसको मैंने रोटेट कर दिया और यहाँ पे आ गया। ओके, बैटरी मेरा डाउन हो रहा है, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल मेरा हो गया, ये इस पे रोटेट हो रहा है, बट इसमें मुझे क्या चाहिए कि हर एक रोटेशन में ये भी अपने पॉइंट पे रोटेट होता रहे। जैसे कि अर्थ सन के चारों तरफ चक्कर लगा रहा होता है, मून अर्थ के चारों तरफ, और वो अपने एक्सिस पे भी रोटेशन लेता है। तो इसमें क्या हो रहा है, ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा, क्योंकि ऑलरेडी इसका पिवट पॉइंट यहाँ पे है, अपने पिवट से ये कैसे रोटेट होगा। सेकंड थिंग कि पिवट पॉइंट कभी भी एनिमेट नहीं होता है, यानी कि अगर इसके पॉइंट को मैं यहाँ से सेंटर पिवट कर देता हूँ तो वो अपने सेंटर पे ही रोटेट होने लगेगा। मैं यहाँ से अंडू कर देता हूँ, चलो ठीक है, वो अपने सेंटर पे ही उसका मैंने रोटेशन यहाँ पे दे दिया। अब मैं क्या करूँगा कि स्फीयर को लेकर के आऊँगा इसी सेंटर पे, यहाँ पे मैं जीरो कर देता हूँ इसको, ठीक है, और इसको चाइल्ड बना दूंगा मैं इसका, यानी कि पी, और इसको रोटेट कर दूंगा मैं यहाँ से एस, और कहाँ पे आया था, यहाँ पे इसको रोटेट कर दो 360 यहाँ पे, ठीक है ना। इसका रोटेशन और बढ़ा दो ज़्यादा, ओके, इस पे डाल दो, ठीक है। अब इसको मैं जब चेक कर रहा हूँ क्या होगा, ठीक है, तो ये अपने पिवट पे भी ये रोटेट हो रहा है, इसका सारा फेस चेंज हो रहा है यहाँ से। सॉरी, इसको मैं फिर से सभी को डिलीट करो, डिलीट, और यहाँ पे आके फिर से रोटेट कर दो, ठीक है। अब देख रहे हैं कि सारे फेस में ये अपने सेंटर से भी रोटेट होने लगा। तो ये एग्जांपल मैंने कैसे किया था, पेरेंट और चाइल्ड से। पेरेंट और चाइल्ड का रिलेशन और, और कैसे काम करता है। सपोज यहाँ से एक सिलेंडर ले लेता हूँ मैं, ये नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। सबसे पहले कि हाँ, ये फाइल रीसेट कर दिया क्या मैंने, रिसेंट फाइल ट्यूटोरियल्स, यहाँ पे मैं आ जाता हूँ और इसे मैं हाइड कर देता हूँ, <coughs> ठीक है। मैंने एक यहाँ से बॉल ले रखा है, ठीक है, और बॉल के एनिमेशन को मैं चेक करता हूँ यहाँ से ये कैसे काम कर रहा है।
ओके, Parent और child का नेक्स्ट एग्जांपल हम देखते हैं कि कहाँ पे इसकी हमें ज़रूरत पड़ती है। मैंने यहाँ से एक बॉल एनिमेशन लिया है और इसको मैं चेक करता हूँ ये कैसे बिहेवियर कर रहा है। ये कुछ इस टाइप का बॉल है। इसमें क्या है कि कैरेक्टर हमारा जो बेस पॉइंट है इसका रेड साइड की तरफ है और यही रेड वाला फिर यहाँ पे भी बेस है, यानी कि पिवट पॉइंट इसका एक ही जगह है। बट दूसरे एग्जाम्पल में इस वाले में ये भी सेम वैसे ही एनिमेशन है, बट इसमें क्या हो रहा है, इसका पिवट पॉइंट चेंज हो रहा है। ठीक है, इसमें क्या है कि जो रेड साइड है इस टाइम बेस है, यानी कि पिवट पॉइंट वहां पे है, लेकिन नेक्स्ट राउंड में क्या हो रहा है कि येलो वाला पार्ट नीचे बेस बन जाता है यहाँ पे। ठीक है, यानी कि मुझे इसमें दो पिवट पॉइंट की जरूरत पड़ती है और उस वाले में एक ही पिवट पॉइंट से मेरा काम चला है। ठीक है, तो इस टाइप का अगर मुझे एनिमेशन चाहिए तो उसके लिए भी मुझे रिग करना पड़ेगा एक बॉल को भी, और उसमें मुझे दो पिवट पॉइंट देना पड़ता है। कई बार एक एक बॉल में मुझे <coughs> सात सात आठ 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 छः छः पिवट पॉइंट की जरूरत पड़ जाता है। तो इस वाले रिग में मैंने केवल एग्जाम्पल दो पिवट पॉइंट से लिया है। मैं इसको हाइड कर देता हूँ, सॉरी, इस वाले को मैं ऑन करता हूँ और इस एनिमेशन को फिर से एक बार मैं चलाता हूँ ऐसे। ठीक है, तो इसको रिग करने की क्या जरूरत पड़ती है, मैं यहाँ से अंडू कर देता हूँ, इसको मैं हाइड कर देता हूँ और इस वाले पे आता हूँ यहाँ से कि सपोज इसको फर्स्ट एग्जाम सारे कीज़ को मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ से ला करके इसको यहाँ पे, और मैंने हटा दिया इसको। ठीक है, मैं इस एग्जाम्पल को केवल स्केलिंग के थ्रू करने वाला हूँ। एक्चुअल रिग में क्या होता है कि स्केलिंग के थ्रू नहीं करना होता है, क्योंकि जब मैं स्ट्रेच कर रहा हूँ तो इसका जो सेंटर पार्ट है उसके वॉल्यूम में कोई फर्क नहीं आता है। बट वही अगर मैं यहाँ से डिफॉर्मेशन में चला जाता हूँ, यहाँ से डिफॉर्म में जा करके और नॉन लीनियर, और यहाँ से मैंने स्क्वैश ले लिया, और अब अगर इसका फैक्टर को मैं चेंज कर रहा हूँ तो एक्चुअली स्क्वैश एंड स्ट्रेच वाला जो Rigging होता है बॉल का वो किससे बनता है, डिफॉर्मर से बनता है, क्योंकि जब ये स्ट्रेच होता है तो इसका सेंटर वॉल्यूम मिनिमाइज होना चाहिए। बट इसमें क्या है कि अभी हमें केवल Parent और Child पे करना है। जैसे हम डिफॉर्मर वाला सेक्शन पे एंटर करेंगे तो एक्चुअल में कैसे बॉल रिग होता है वो मैं बताऊंगा आगे। अभी मेरा काम किससे चलाने वाला है हम लोग, स्केलिंग के थ्रू यहाँ से। ठीक है, ऑलमोस्ट सेम वैसे ही रिजल्ट देता है। तो इसमें क्या है कि अगर सपोज इसको मैंने यहाँ पे की लगा दिया एस, मैं इसको दूसरे तरीके से करूंगा जिसमें कि ये वाला इस मोमेंट में यहाँ पे आने के बाद ये चेंज हो जाए। तो यहाँ से एस प्रेस कर दिया मैंने और मैं यहाँ पे आ जाता हूँ और 16 पे आकर के मान लो मैंने 10 पे आकर यहाँ पे आ जाता हूँ और इसको यहाँ से मैं रोटेट कर देता हूँ ठीक है, यहाँ से एस, और यहाँ पे मैंने इसको थोड़ा सा स्केल कर दिया और यहाँ पे आकर, और जैसे 16 पे आऊँगा तो यहाँ पे ये कैसे आना चाहिए, इस जगह पे आकर और येलो वाला पार्ट नीचे हो जाना चाहिए। दिखाता हूँ यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आने वाला है, ठीक है, जिसके कारण हमें इसको Rigging की जरूरत पड़ती है। तो अब यहाँ से क्या हुआ कि बॉल, मान लो ये सभी चीज़ को मैं थोड़ा सा शिफ्ट करके आगे कर देता हूँ और कुछ फ्रेम यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पे मेरा बॉल कैसे है, ये थोड़ा सा ऐसे रहेगा और यहाँ पे आकर के ये स्क्वैश होगा और फिर स्क्वैश के बाद यहाँ से स्ट्रेच हुआ। तो यहाँ पे आने के बाद क्या है कि इसको मुझे स्ट्रेच दिखाना है। चलो मैंने यहाँ से स्ट्रेच कर दिया और इसको यहाँ पे रखूँगा मैं इस जगह पे। करेक्ट बॉल हमारा ऐसे आया और इस जगह आकर अब यहाँ से अगले फ्रेम में इसको मुझे स्क्वैश करते हुए दिखाना है, जो कि पिवट पॉइंट कहाँ पे होना चाहिए, यहाँ पे, और पिवट पॉइंट इस टाइम कहाँ पे है, ऊपर है। अगर मैं यहाँ से स्क्वैश करता हूँ और इसको फिर नीचे लेकर के आता हूँ तो यहाँ से बहुत दिक्कत आने वाला है। ये वो वाली फील यहाँ पे एग्जैक्ट नहीं आता है। अगर मैं यहाँ से चेक करूँ बहुत जूम करके यहाँ से, तो आप देखोगे कि ये चीज़ें स्विवल करता है यहाँ पे, वो ग्राउंड के ऊपर नीचे आते हुए दिखते जाता है। तो मुझे यहाँ पे चाहिए दो पिवट पॉइंट। तो इसको हम कैसे करेंगे, इसको यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे आ जाता हूँ। मैं सबसे पहला काम क्या करने वाला हूँ कि इसमें जो की लगा हुआ है वो कहाँ पे, स्केलिंग की हटा देता हूँ मैं यहाँ से, ब्रेक कनेक्शन, ठीक है। क्रिएट नर्ब्स और सर्कल यहाँ से क्रिएट करो, इसकी वैल्यू को सबको, चलो कोई नहीं, ठीक है। तो इसको और इसको मैं अलाइन कर देता हूँ यहाँ से मॉडिफाई में जा कर के और मैच ऑल ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। इसको मुझे यहाँ पे थोड़ा सा सेंटर में रख लेना है, बीच में। बेटर होगा कि मैं मॉडिफाई में जा करके इसको कर देता हूँ यहाँ से सेंटर पिवट पॉइंट, और देन इसको इसको सिलेक्ट करो और मॉडिफाई में जा करके मैच ऑल ट्रांसफॉर्मेशन एग्जैक्टली, ठीक है ना। इसको मैं करूँगा कंट्रोल डी कॉपी और थोड़ा सा ऊपर लो और इसको यहाँ से मैं स्केल कर देता हूँ, ठीक है। और फोर प्रेस करो वायर फ्रेम में जा करके और इसको यहाँ पे रख के वी प्रेस करके मैंने मिडिल माउस से स्नैप कर दिया, कंट्रोल डी कॉपी, एक दूसरा कॉपी कर लिया, इसको मैं इस पिवट पे कर देता हूँ यहाँ से वी प्रेस करके और यहाँ से स्नैप, ठीक है। अब मुझे ये देखना है, मैं ग्रिड हाइड कर देता हूँ और इसमें वैल्यू आ चुका है स्केलिंग से लेकर के इन सभी में। मुझे ये सभी के सभी वैल्यू जीरो चाहिए।
तो मैं यहाँ से सेलेक्ट करूँगा इन सभी को और इसे भी, और सभी को यहाँ से जा करके फ्रीज ट्रांसफॉर्मेशन। अभी पेरेंट और चाइल्ड वाला रिलेशन मैं अभी और कंटिन्यू करूंगा, क्योंकि हम फ्रीज क्यों करते हैं किसी वैल्यू को जीरो करने के लिए, बट हमें कई जगह ऐसे कंडीशन आ जाते हैं कि मुझे वहां से जीरो भी करना होता है और फ्रीज ट्रांसफॉर्मेशन भी नहीं करना होता है। तो हम वहां पे कैसे जीरो आउट करते हैं उस चीज को पेरेंट और चाइल्ड के थ्रू ही करते हैं। इस एग्जाम्पल के बाद वो एग्जाम्पल भी मैं दिखाऊंगा कि कैसे करना होता है और क्यों हम ऐसे कंडीशन आते हैं और कहाँ आते हैं कि मुझे जीरो करने के साथ फ्रीज करने की अलाउ नहीं करता है वो कंडीशन। पहले हम ये वाला चेक करते हैं। अभी मैं सिक्स प्रेस कर देता हूँ। तो मैं क्या करने वाला हूँ कि इसको सेलेक्ट करूंगा और ये चाइल्ड बना दूंगा मैं इस सर्कल का। कैसे, यहाँ से पी प्रेस कर दिया मैंने, तो एक तो पिवोट ये वाला बन गया, यहाँ से जब मैं करूँगा तो ये वाला आ जाएगा और ये वाला चाइल्ड बन जाएगा किसका, इस वाले का। यहाँ से मैं करूँगा इसको पी। अब क्या होगा कि इस वाले को जब मैं यहाँ से स्केल करूँगा तो ये इस वाले पॉइंट से होगा और इस वाले को जब मैं यहाँ से स्केल करूँगा तो वो उस पॉइंट से होगा और ये वाला बन जाएगा किसका चाइल्ड, इस वाले का पी। यानी कि अगर इस बॉल को मुझे एनिमेट करना होगा, मूव करना होगा, वो मैं किससे करूंगा, इस बड़े वाले सर्कल से, और ये दोनों उसके। अब अगर इसको मैं यहाँ से ऑन करूं इस वाले सिलेंडर को, जो इसका मैंने एनिमेशन यहाँ पे दिया हुआ है ये वाला, तो ये कैसे आया हुआ है। अब इस वाले पे कौन सा पिवट काम कर रहा है, ये वाला सर्कल काम किया है, और नेक्स्ट वाले पोजीशन पे कौन सा पिवट काम करने लगा, ये वाला। यानी कि इसको मैंने कहाँ से स्केल किया है, इस वाले से स्केल किया है इसको मैंने, ठीक है। तो parent child से हम कितना टाइप से यूज कर सकते हैं। Rigging का सबसे बेस क्या होता है, पेरेंटिंग, यानी कि पेरेंट और चाइल्ड, ठीक है। मैं इन सबको रीसेट कर देता हूँ या कैंसिल, इन सबको हाइड कर दो यहाँ से। पेरेंट और चाइल्ड के नेक्स्ट बिहेवियर के बारे में हम जानते हैं। चाइल्ड पेरेंट से रिलेटिव मूवमेंट पे काम करता है। मतलब इसका एग्जांपल मैं दिखा रहा हूँ कि इसके पिवट पॉइंट को मैंने बेस में रख लिया और कंट्रोल डी और इसको मैंने यहाँ से कॉपी किया और शिफ्ट डी शिफ्ट डी मैं करते जा रहा हूँ, ठीक है। मैंने ये एक चेन बना लिया, ग्रिड को हाइड कर देता हूँ मैं और इन सभी को मैं parent child करूँगा। ये चाइल्ड बनेगा इसका पी, ये चाइल्ड बन जाएगा इसका पी, ये चाइल्ड बन जाएगा इसका पी, ये चाइल्ड बन जाएगा इसका पी, और ये बन जाएगा इसका पी, और ये से पी, और ये यहाँ से पी। यानी कि सबका पेरेंट कौन हुआ, ये वाला, इसका चाइल्ड ये, इसका चाइल्ड ये, इसका चाइल्ड ये। किसी भी चाइल्ड को अगर मैं मूव करूंगा तो वो क्या करेगा कि अपने बाद वाले हायरार्की को अपने साथ मूव करेगा। ये मेन है, इसको जब मैं मूव करूंगा तो सभी के सभी मूव होंगे। अगर मेन पेरेंट वाले को मैं जब रोटेट करूंगा तो ये ऐसे रोटेट होगा। दैट्स मीन्स कि इसमें अगर मैंने कितना अप्रॉक्स मैं 40 डिग्री अगर यहाँ से मैं रोटेशन दे देता हूँ इसमें, तो इस पे अगर मैं जाऊंगा तो यहाँ पे कितना, यहाँ पे जीरो मिलेगा। अब इसको भी अगर मैं 40 करूं तो ये इतना पे आएगा, यानी कि ये इससे रिलेटिव मूवमेंट लिया है। इसको मैं कंप्लीट एग्जांपल में दिखाता हूँ। मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं जाऊँगा इसको सिलेक्ट हायरार्की, और अगर मैं यहाँ से रोटेट करूँ ट्रांसलेट एक्स यहाँ से, तो ये कैसे काम कर रहा है, जितना भी रोटेशन मैंने दिया यहाँ पे माइनस नाइनटी समथिंग इतना, अब ये माइनस नाइनटीन यहाँ से रोटेट रोटेट हुआ है, इसके अगला माइनस नाइनटीन यहाँ से रोटेट हुआ है। तो parent child में चाइल्ड क्या होता है, रिलेटिव मूवमेंट लेता है अपने पेरेंट से। यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ जीरो, ठीक है। parent child, यहाँ से एक ऑब्जेक्ट ले लिया मैंने, दूसरा यहाँ से मैं ले लेता हूँ क्यूब, ठीक है। तो इसको इसका चाइल्ड बना देता हूँ मैं पी, ये इसके मूवमेंट को भी लेता है, इसके ट्रांसलेशन को भी, सॉरी रोटेशन को भी लेगा यहाँ पे, और इसके स्केलिंग को भी यहाँ से रीड करता है, ठीक है। तो इस इंट्रोडक्शन वीडियो में मैं इतना ही रखता हूँ। केवल इसमें मैंने क्या दिखाया था, पेरेंट और चाइल्ड, जिसे हम कंट्रोल पी, और दूसरा एक और दिखा देता हूँ कि parent child हम कितने तरीके से कर सकते हैं। मैं इसको अनपेरेंट कर देता हूँ, शिफ्ट पी। अभी मैंने इसको कैसे पेरेंट किया था, इसे सिलेक्ट करके और लास्ट वाले को सिलेक्ट करके जब पी करेंगे तो वो पेरेंट हो जाएगा। दूसरा भी तरीका होता है, इन सभी को डिलीट कर देता हूँ मैं, और विंडो से मैं आउटलाइनर में चला जाऊँगा यहाँ पे, और इन दोनों को मैं देखता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो इसको मुझे चाइल्ड बनाना है किसका, सिलेंडर का, तो मैं इसको सिलेक्ट करूँगा। यहाँ पे देखना प्लस का आइकन अभी नहीं दिख रहा होगा। मैं क्यूब को मिडिल माउस से ड्रैग करके और सिलेंडर वाले पे <clears throat> ड्रॉप कर दूंगा। अब क्या हुआ कि सिलेंडर इसका पेरेंट हो गया और बॉक्स चाइल्ड। अनपेरेंट कैसे होगा, वही शिफ्ट पी सिलेक्ट करके। दूसरा तरीका क्या है, क्यूब को यहाँ पे मिडिल माउस से सिलेक्ट करो और कहीं पे भी एम्प्टी एरिया पे यहाँ पे ड्रॉप कर दो। अब ये चाइल्ड हो गया, यानी कि पेरेंट को जब मूव करूंगा तो वो उसके साथ आगे तक नहीं काम करेगा। और बहुत से भी तरीके होते हैं, जैसे यहाँ से मैं हाइपरग्राफ में चला जाता हूँ, आगे के हम रिग में सीखेंगे कि ये हाइपरग्राफ काम कैसे करता है। इन दोनों को मैं सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ से मैं एफ प्रेस करता हूँ, यहाँ पे आ जाएगा सेंटर में, और क्यूब को मिडिल माउस से सिंपली यहाँ पे ड्रैग कर दो सिलेंडर पे। सिलेंडर क्या हुआ, इसका पेरेंट हो गया। और अनपेरेंट करना है तो कैसे करना है, मैं यहाँ पे सिंपल क्यूब से हटा दूंगा और अनपेरेंट कर दूंगा। अब ये अनपेरेंट होगा, आगे तक किसी के साथ ही नहीं जुड़ा है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि स्क्रिप्ट से भी हम इसको parent child बना सकते हैं, इसको बाद में देखते हैं अभी, ठीक है। आज के वीडियो को मैं यहीं पे फिनिश करता हूँ। इसमें मैंने क्या क्या रिकैप किया एक बार मैं कर लेता हूँ दोबारा। आज के वीडियो को मैं यहीं पे फिनिश करता हूँ। इसमें केवल हमने पेरेंट और चाइल्ड के रिलेशन को देखा और ये भी देखा कि एक ही फंक्शन बहुत अलग अलग तरीके से हो सकते हैं और कहाँ यूज करना है, हम आगे के वीडियो में इसको जानेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि कांस्टेंट कैसे काम करता है और डिफॉर्मर कैसे काम करता है। इसके बाद फिर हम आएंगे बोन पे और उसके बाद फिर स्किनिंग और बाकी की चीज़ें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, और जिस टॉपिक की ज़रूरत होगी तो कमेंट में उसके बारे में बताएं, उससे रिलेटेड मैं एक वीडियो और से लेकर के आऊँगा मैं।